एक तो लंदन मिशन का मकसद क्या है और क्या आपको लगता है कि हुकूमत इत्तेहादी इस मामले पर एक पेज में नहीं है?
देखिए, इस पे जहाँ तक इलेक्शन कब होना है इस पे इत्तेहाद पे नहीं है। जो गवर्नमेंट है इस वक्त शहबाज शरीफ की, वो मुद्दत को पूरा करना चाहेगी और बहुत से एलाइड भी यही चाहते हैं। जब तक उनकी पे मजबूरी नहीं होगी कोई, इलेक्शन पहले नहीं हो सकते।
हम्म।
और वैसे भी कितनी मुद्दत रह गई है कि ये जो इतना बड़ा एजेंडा, रिफॉर्म होंगी, ये होगा वो होगा, टाइम कितना रह गया है आपके पास? तो मजबूरी हुई तो इलेक्शन जल्दी होगा, वरना हुकूमत की मर्ज़ी नहीं। देखिए, लंदन की आपने बात की, मेरे नज़दीक प्राइम मिनिस्टर ने और उनकी कैबिनेट के अच्छे खासे मेम्बरान ने, कम से कम पी एम एल एन के बेशतर मेम्बरान ने वहाँ जाकर अपनी हैसियत और वक़्त को कम किया है, अपने वक़ार को गिराया है।
अच्छा।
मेरा तो ख़्याल ये है कि इसको बैलेंस करने का तरीका ये है कि लंदन को पाकिस्तान का मुतबादिल हेड वो जो है ना कैपिटल डिक्लेयर कर दिया जाए, एक इस्लामाबाद और मुतबादिल वो जिस तरह कैंप ऑफिस होता है ना प्राइम मिनिस्टर के,
हम्म।
Summer capital, summer capital, summer capital.
summer capital कर दो, बिल्कुल सही है। समर क्या है, वो तो मुस्तकिल कैपिटल है। और फिर ये है कि वो जिस तरह होता है ना कि जी इनका ये कैंप ऑफिस, प्राइम मिनिस्टर के इतने कैंप ऑफिस, चीफ मिनिस्टर के कैंप ऑफिस, तो लंदन वो कर दें।
हम्म।
वैसे लंदन एक बार डिक्लेयर हुआ है कि कैंप ऑफिस, वो लंबी बात।
हम्म। लेकिन डॉक्टर साहब, ये लंदन इतनी अहमियत क्यों इख्तियार कर गया पाकिस्तान की सियासत में? इससे पहले हम देख रहे थे अपोजिशन में एक लंदन प्लान भी बड़ी बातें हो रही थी सियासत में, जब imran khan साहब और
देखिए, वो वो
उसका जिक्र
ताहिरुल कादरी
उस तरफ ना जाए, देखिए
ना करिए, उसका
थी।
ना उस तरफ ना जाए, फिर आपका आज का मौजू आगे पीछे हो जाएगा।
नहीं जिक्र करिए।
मैं आप उस पर बात करने को तैयार हूँ, लेकिन वो फिर टॉपिक डिफरेंट हो जाता है।
अच्छा। हाँ।
देखिए, मेरे नज़दीक इससे हुकूमत का वक़ार गुजरा है, गिरा है, और ये साबित हुआ है कि ये जो कैबिनेट है इसकी कोई औकात नहीं है।
हम्म।
औकात, फ़ायदा सिर्फ एक बंदे को हुआ है, औकात उसकी है जो बंदा लंदन बैठा हुआ है और उसी के पास ये ये गए हैं।
हम्म। अच्छा।
और उससे इससे ना सिर्फ आपकी एग्जेक्टिव की, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की ह्यूमिलेशन हुई है, बल्कि जुडिशरी की भी ह्यूमिलेशन हुई है।
हम्म।
क्योंकि जिस शख्स को ये मिलने गए हैं, जिस लीडर को वो मिलने गए हैं, उसके बारे में जुडिशरी के कुछ फैसले मौजूद हैं। वो फैसले अपनी जगह वैलिड हैं, या तो वो फैसले चेंज हो जाएं तब हम कह सकते हैं, माजी में भी चेंज हुए हैं फैसले उनके बारे में, तो अगर ये चेंज हो जाएगा तो ठीक है।
हम्म।
लेकिन जुडिशरी ने एक ख़ास चीज़ें उसके बारे में कही हैं, लीडर के बारे में, और आप जाके उसी से गाइडेंस सीख करते हैं। तो मेरे नज़दीक ये गैर ज़रूरी था और इससे शहबाज शरीफ के वक़ार में इजाफ़ा नहीं हुआ है।
हम्म।
अभी एक और मसला आने वाला है जिससे मेरा ख्याल ये इस हुकूमत के लिए मज़ीद प्रॉब्लम होंगी। देखिए, आपके फॉरेन मिनिस्टर सत्रह तारीख को अमेरिका जा रहे हैं।
हम्म।
मौजूदा कॉन्टेक्स्ट में, पाकिस्तान के मौजूदा डोमेस्टिक कॉन्टेक्स्ट में वज़ीर ख़ारजा बनने के तीन हफ्ते के बाद आप अपना पहला दौरा उस मुल्क का करते हैं जिस मुल्क पे एक बड़ी कंट्रोवर्सी पाकिस्तान में मौजूद है।
बिलावल।
इससे वकार में इजाफा नहीं होगा।
हम्म। ठीक।
और अमेरिका के पास अगर आपने कुछ लेना है, कुछ हासिल करना है, तो उसके बड़े आसान तरीके हैं। मैं आपको बता देता हूँ क्या चाहता है अमेरिका, आपको मदद मिल जाएगी। नंबर वन, यूक्रेन पे आपकी पॉलिसी बदलनी चाहिए।
अच्छा।
चीन पे आप पॉलिसी पे पुल बैक करें, चेंज ना करें, पुल बैक करें, तब आपकी बात जो है वो हो सकती है। और अफ़गानिस्तान में अमेरिका का जो एजेंडा है, अमेरिका जो टारगेट करना चाहता है वहाँ एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को, उस एजेंडे को फैसिलिटेट कर दें आप, तो आपकी आपको मदद मिल जाएगी। अगर आप ये करने के लिए तैयार नहीं हैं, और जो कि मेरा नहीं ख्याल कि इस हुकूमत में इतनी हिम्मत होगी कि वो इस किस्म के बोल्ड फैसले ले सके, तो मामला अटका रहेगा। देखिए, बात यह है, जो प्रॉब्लम इस वक्त हुई भी है वो प्रॉब्लम ये है कि जब 2018 में pti की हुकूमत आई थी तो पाकिस्तान पे कर्ज़े थे और पाकिस्तान पे डिफ़ॉल्ट का ख़तरा था।
हम्म।
उस वक्त उस हुकूमत ने सऊदीया से कुछ लिया, यूएई से कुछ लिया, चीन से कुछ लिया, आईएमएफ से कुछ लिया, और उससे वो डिफ़ॉल्ट से बच गए 2018 में।
ठीक। हम्म।
इस वक्त भी आपकी सिचुएशन एग्जैक्टली वही है। इस वक्त अगर आपको एड मिल गई सऊदी अरेबिया से, यूएई से, कहीं और से, आईएमएफ से, अमेरिका ने इशारा कर दिया, वर्ल्ड बैंक से, एशियन डेवलपमेंट बैंक से, तब तो आप इकोनॉमी को सॉल्वेज कर सकते हैं, बजट ठीक दे देंगे।
ठीक।
वरना आपकी सिचुएशन इस किस्म की है कि आप उसको हैंडल नहीं कर सकेंगे। और प्रॉब्लम हमारी हुकूमत की ये है कि ये हुकूमत, नई हुकूमत जो है, सियासी लड़ाइयों में मसरूफ़ है।